लोगों को ये भगवत गीता भी बड़ी लगती है। लोग पूछते हैं क्या आपके पास छोटी पॉकेट गीता नहीं है? पॉकेट गीता, पॉकेट। अरे भाई साहब, सौ खरब श्लोक के स्थान पर भगवान ने मात्र सात सौ श्लोक, सात सौ श्लोक कर दिए। कितने श्लोक कम कर दिए आप सोचिए। अब लोगों को हर चीज छोटी चाहिए, छोटी।
Hare Krishna. Subscribe করুন MAYA NASIBARLAGI চ্যানেলটিকে এবং বেল আইকন প্রেস করুন লেটেস্ট ভিডিও আপডেট পাওয়ার জন্য। Hare krishna.
अब हम समझेंगे कि आध्यात्मिक ज्ञान लेने की पद्धति क्या है। तो सामान्यतः आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने के तीन मार्ग हैं जो सामान्य लोग करते हैं उसका उपयोग। पहले को कहते हैं प्रत्यक्ष प्रमाण, अर्थात इंद्रियों की अनुभूति द्वारा प्राप्त किया हुआ ज्ञान, यानी अपनी आंखों से देखे हुए ज्ञान को स्वीकार करना। इसमें खास करके वैज्ञानिक गण आते हैं, वैज्ञानिक लोग आते हैं। इस ज्ञान का जो मूल आधार है वो इंद्रियों के अनुभव से प्राप्त ज्ञान है, इंद्रियों से प्राप्त ज्ञान। दूसरा है अनुमान प्रमाण, अर्थात कोई चीज के बारे में अनुमान लगाना और बाद में तर्क के माध्यम से उसको स्वीकार करना। उसमें खास करके वैज्ञानिक, कवि और दार्शनिक आते हैं। तीसरा है शब्द प्रमाण, अर्थात प्रमाणिक सत्ता से सुनकर ज्ञान प्राप्त करना। जैसे कि मेरे दांत में दर्द हो रहा है तो मैं दांत के डॉक्टर के पास जाऊंगा जिससे मुझे प्रमाणिक ट्रीटमेंट मिल सके। अब हम समझेंगे कि इन तीनों मार्गों में से कौन सा मार्ग प्रमाणिक और पूर्ण है और कौन से मार्ग से हम जन्म मृत्यु जरा व्याधि से मुक्त हो सकते हैं और परम सत्य की खोज भी कर सकते हैं। ज्ञान लेने का पहला प्रमाण है प्रत्यक्ष प्रमाण, जिसमें वैज्ञानिक गण आते हैं। इस पद्धति में ज्ञान का मुख्य जो आधार है वो है इंद्रियों की अनुभूति द्वारा प्राप्त ज्ञान। उदाहरण के रूप में आंख से देखना, कान से सुनना, त्वचा से स्पर्श करना, जीवा से स्वाद का अनुभव करना। वैज्ञानिकों का फेमस सूत्र है सीइंग इज बिलीविंग, अपनी आंखों से देखी चीज को ही स्वीकार करना। अगर वास्तव में अपनी आंखों से देखी चीज सही है तो सूर्य और चंद्र थाली जैसे गोले होने चाहिए, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। शास्त्रों से ऐसी जानकारी मिलती है कि सूर्य और चंद्र पृथ्वी से अनेक गुना बड़ा है, बहुत ज्यादा बड़ा है। तो फिर ऐसे क्यों दिखते हैं? क्योंकि हम अपनी इंद्रियों की प्रत्यक्ष अनुभूति द्वारा जो ज्ञान प्राप्त करते हैं वो अपूर्ण और सीमित है।
हम देखते हैं कि वैज्ञानिकों की थियरी हर रोज बदलती रहती है, हर रोज अपडेट होती है और हर रोज मॉडिफाई होती है। हम higher and higher and higher in perfect relative truth का ज्ञान वैज्ञानिकों के रिसर्च द्वारा प्राप्त करते हैं। जैसे कि कोई एक वैज्ञानिक ने रिसर्च करके एक सिद्धांत स्थापित किया तो उसको इनाम दिया जाता है। फिर दूसरा वैज्ञानिक उसको झूठा साबित करके एक नई थियरी बनाता है, उसको भी इनाम दिया जाता है। तो वैज्ञानिकों के द्वारा प्राप्त ज्ञान बदलता रहता है, परंतु परम सत्य स्थिर है, वह कभी भी बदलता नहीं है। इसलिए हम परम सत्य को भौतिक इंद्रियों से नहीं समझ सकते हैं। उसके चार कारण हैं। पहला कारण है अपूर्ण इंद्रियां। हमारी सभी इंद्रियां पूर्ण हैं। उदाहरण के लिए आंख, ग्लास में पानी डालिए, कांच के ग्लास में, उसमें पेंसिल डाल दिए, पेंसिल आपको टेढ़ी दिखेगी। वास्तव में पे-, पेंसिल टेढ़ी नहीं है, वह सीधी है, परंतु हमें दिखती है टेढ़ी, क्योंकि हमारे आंखें हैं वो अपूर्ण है। हाँ, पेंसिल टेढ़ी दिखने का साइंटिफिक कारण हो सकता है, लेकिन हमको तो टेढ़ी दिखती है ना। इस फोटो को देखिए, इसमें दो कप दिखते हैं या दो फेस, वास्तव में दोनों दिखते हैं, परंतु कोई एक वस्तु दो नहीं हो सकती। फिर एक कान हमें कुछ सीमा तक ही स्पष्ट सुनाई देता है, बहुत दूर से कोई बोलता है तो उल्टा सुनाई देता है। फिर ये जीभ, गुड़ खाने के बाद चाय पिएंगे तो चाय फीकी लगती है। वास्तव में चाय फीकी नहीं है, लेकिन ऐसी लगती है। फिर ये त्वचा, हम्म, अगर हम गर्म पानी में उंगली डालेंगे, हम्म, तो पानी हमको गर्म लगेगा, लेकिन उसी उंगली को ऐसे एकदम रगड़ कर गर्म पानी में डालेंगे फिर से तो पानी ठंडा लगेगा। इस प्रकार हमारी सभी इंद्रियां अपूर्ण हैं। फिर दूसरा कारण है भ्रमित होना। कई बार हम भ्रमित हो जाते हैं। उदाहरण के तौर पर यदि हम अंधेरे में, अंधेरे में चलते हैं और रास्ते में रस्सी पड़ी है तो हम उनको गलत, गलती से सर्प मानकर डर जाते हैं। भ्रमित होने का एक और उदाहरण है मृग तृष्णा का। हम रेगिस्तान में जाते हैं, दूर से देखने में पानी दिखाई देता है, परंतु वहां कोई पानी नहीं होता है, वो तो सूर्य का प्रतिबिंब होता है। भ्रमित होने का तीसरा उदाहरण पेन किलर का। हमें कोई दर्द होता है तो हम पेन किलर ले लेते हैं और दर्द चला जाता है, जिसके कारण हम भ्रमवश सोचते हैं कि हम दर्द से मुक्त हो गए।
हम ऐसी कई चीजों से भ्रमित होते हैं। तीसरा कारण, भूल करना। मनुष्य मात्र भूल को पात्र। हर मनुष्य अपने जीवन में कोई न कोई छोटी बड़ी भूल करता है। चौथा कारण, धोखा देने की वृत्ति। हर व्यक्ति में धोखा देने की वृत्ति पाई जाती है। इसलिए इन चार दोषों के कारण वैज्ञानिकों का ज्ञान और व्यक्ति का ज्ञान अपूर्ण होता है। कोई तर्क कर सकता है कि हम इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करके पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, परंतु इंस्ट्रूमेंट बनाया किसने? अपूर्ण इंद्रियों वाले व्यक्ति ने ही तो बनाया है ना, इसलिए वह भी इंस्ट्रूमेंट भी अपूर्ण है। सारांश यह है कि अपूर्ण इंद्रियों के द्वारा हम पूर्ण ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकते। अर्थात इस प्रत्यक्ष प्रमाण से हम अपनी समस्याओं का समाधान नहीं कर सकते और परम सत्य को भी नहीं जान सकते हैं, क्योंकि हमारी ज्ञान लेने की पद्धति और ज्ञान दोनों ही अपूर्ण है। इसका अर्थ यह हुआ कि भौतिक विज्ञान के माध्यम से हमारे जीवन की समस्याओं का समाधान नहीं होगा। ज्ञान लेने का दूसरा प्रमाण अनुमान प्रमाण, अर्थात किसी चीज को देखकर उसके बारे में कल्पना करना। उदाहरण के लिए, आपके पास वाली रूम में से झगड़ते हुए लोगों की आवाज आ रही है। आप कल्पना कर सकते हैं कि कोई झगड़ रहा है, या तो टीवी चल रही है या तो रेडियो चल रहा है, परंतु जब आप रूम खोलकर देखते हैं तो वहां पर लोग नाटक की प्रैक्टिस कर रहे हैं। इस प्रकार वास्तविक सत्य अलग हो सकता है। अनुमान प्रमाण का दूसरा उदाहरण है हाथी और अंधे व्यक्तियों का। एक बार छह अंधे व्यक्तियों की एक हाथी से भेंट हुई। सभी अंधे व्यक्तियों ने हाथी के शरीर के जो अंग थे उनको स्पर्श करने लगे और उस अंगों को ही हाथी मानने लगे। एक व्यक्ति जो अपनी आंख से देख सकता था उसने उन छह अंधों से पूछा पूछा कि हाथी कैसा होता है। तो जिसने दांत पकड़ा था उसने कहा हाथी तीर जैसा है। सूंड पकड़ने वाले ने हाथी को सांप जैसा कहा। कान पकड़ने वाले ने सूपड़े जैसा कहा। पेट पकड़ने वाले ने दीवार जैसा कहा। पैर पकड़ने वाले ने वृक्ष जैसा कहा। पूंछ पकड़ने वाले ने रस्सी जैसा बताया। इस तरह उन छह अंधे व्यक्तियों ने अपनी कल्पना से हाथी को समझा, परंतु हाथी उनकी कल्पना से अलग था। इस प्रकार अनुमान प्रमाण से यानी कल्पना से हम परम सत्य को नहीं जान सकते।
उदाहरण के रूप में किसी व्यक्ति को चोट लगी है या एक्सीडेंट हुआ है, कुछ शरीर में हानि हो गई है, वह कल्पना करे कि वो ठीक हो जाएगा। क्या मात्र कल्पना करने से व्यक्ति ठीक हो जाएगा? नहीं, उसको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और पद्धति के अनुसार दवाई लेनी पड़ेगी। ज्ञान प्राप्त करने के लिए अब हमारे पास एक ही प्रमाण बाकी रहा है, वह है शब्द प्रमाण। ज्ञान लेने का तीसरा प्रमाण है शब्द प्रमाण, अर्थात हाँ, प्रमाणिक गुरु से सुन सुनना या गुरु शिष्य परंपरा। शब्द प्रमाण का अर्थ है प्रमाणिक सत्ता से ज्ञान प्राप्त करना। हम भौतिक जानकारी बारे में भी प्रमाणिक सत्ता से ज्ञान प्राप्त करते हैं। जैसे किसी के दांत में दर्द होता है तो हम दांत के डॉक्टर के पास जाते हैं, कंप्यूटर वाले के पास नहीं जाते हैं। और कंप्यूटर बिगड़ जाता है तो हम दांत के डॉक्टर के पास नहीं जाते। दूसरा उदाहरण है, रोड पर लिखे हुए किलोमीटर पर हम विश्वास करते हैं क्योंकि सरकार ने माप कर लिखा है और सरकार रोड बनाने की प्रमाणिक सत्ता है और शब्द प्रमाण स्वयं पूर्ण है। शब्द प्रमाण पर प्रयोग प्रयोग करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर हम प्रयोग करेंगे तो क्या होगा? उसके दो उदाहरण हैं। पहला उदाहरण है, पिता अपने पुत्र से कहता है कि बेटा सांप के नजदीक जाओगे तो सांप डसेगा। अगर पुत्र वैज्ञानिक बुद्धि वाला निकला तो सोचेगा नहीं पिताजी मैं प्रयोग करके देखूंगा तभी मानूंगा कि सांप के काटने से व्यक्ति मरता है या नहीं मरता है। वह लड़का प्रयोग करेगा, सांप डसेगा, वह मर जाएगा। दूसरा उदाहरण है, एक लड़के को पता नहीं है कि उसके पिता कौन है। वह लड़का अपने पिता को खोजने के लिए वैज्ञानिक से मिलता है और वैज्ञानिक कहता है कि मैं इस विश्व के सभी मनुष्यों का ब्लड लेबोरेटरी में टेस्ट करके 800 साल के बाद बताऊंगा कि तुम्हारा पिता कौन है। परंतु वह लड़का यदि एक व्यक्ति के पास जाता है और उससे पूछता है तो उनको सही उत्तर मिल जाएगा। वह व्यक्ति कौन है? उसकी मां। मां जानती है कि उसके पिता कौन है। मां के वचनों को प्रयोग करने की जरूरत नहीं है। उसी प्रकार शास्त्र हमारी माता है। शास्त्र के वचनों को प्रयोग करने की कोई जरूरत नहीं है और हम शास्त्रों के वचनों का प्रयोग कर भी नहीं सकते क्योंकि शास्त्र हमारे मन, बुद्धि और जो समझ सकती है उससे परे है। जैसे कोई छोटा बच्चा अपने बाप के जन्म का रहस्य समझने के लिए प्रयोग करे, करने का प्रयास करेगा तो क्या वह सफल होगा? नहीं सफल हो सकता, क्योंकि यह उसकी बुद्धि और समझ शक्ति के बाहर का विषय है।
लेकिन शास्त्रों को हम प्रमाणिक सत्ता से सुनकर समझ सकते हैं, प्रयोग करने से नहीं। ज्ञान प्राप्त करने के लिए तीन प्रमाण हुए, प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण और शब्द प्रमाण। इसमें से शब्द प्रमाण द्वारा हम पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। शब्द प्रमाण का अर्थ है सुनकर ज्ञान प्राप्त करना। हम भौतिक दुनिया में भी ज्ञान सुनकर प्राप्त करते हैं। मान लो किसी को डॉक्टर बनना है तो प्रत्यक्ष प्रमाण और अनुमान प्रमाण काम नहीं करेगा। प्रत्यक्ष प्रमाण का अर्थ है देखकर स्वीकार करना। क्या कोई व्यक्ति हम्म, किसी डॉक्टर को देखकर डॉक्टर बनता है? नहीं बनता है। फिर अनुमान प्रमाण अर्थात कल्पना करना। क्या कोई कल्पना करने से डॉक्टर बनता है? ऐसे डॉक्टर बन गया, ऐसा डॉक्टर बनता है? क्या ऐसा होता है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। जब भौतिक ज्ञान लेने के लिए अनुमान प्रमाण और प्रत्यक्ष प्रमाण काम नहीं करेगा तो फिर आध्यात्मिक ज्ञान लेने में कैसे काम करेगा? इसलिए शब्द प्रमाण ही सही ज्ञान लेने का एकमात्र मार्ग है। शब्द प्रमाण को दूसरे शब्दों में वैदिक साहित्य कहा जाता है, जो दिव्य ज्ञान की प्रमाणिक सत्ता है। यह वैदिक साहित्य आध्यात्मिक ज्ञान की प्रमाणिक सत्ता है। वैदिक साहित्य में सभी विषयों का समावेश होता है। सामाजिक ज्ञान, राजनीतिक ज्ञान, धार्मिक ज्ञान, आर्थिक विकास, रासायनिक ज्ञान, भूगोलिक ज्ञान, भौतिक ज्ञान और आध्यात्मिक ज्ञान, इस तरह सभी ए टू जेड विषयों का समावेश होता है। वैदिक साहित्य में कौन-कौन से शास्त्रों का समावेश होता है? तो भविष्य पुराण के अनुसार चार वेद, 108 उपनिषद, 18 पुराण, महाभारत और मूल रामायण का समावेश होता है। अर्थात वेद व्यास ने जिस शास्त्रों की रचना की उसको शास्त्र अथवा वैदिक साहित्य कहते हैं। और जो आचार्य धार्मिक साहित्य या पुस्तकें लिखते हैं वह वेद व्यास के ज्ञान से सहमत हो तो वह भी प्रमाणिक ग्रंथ कहलाता है। परंतु मार्केट में कई धार्मिक ग्रंथ मिलते हैं, पुस्तकें मिलती है, वे सभी प्रमाणिक ग्रंथ नहीं होते क्योंकि उनमें से बहुत सारे वेद व्यास के तत्व ज्ञान के विरुद्ध होते हैं। अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न, हम वैदिक साहित्य का अनुसरण क्यों करें?
जब हम बाजार में मोटरसाइकिल खरीदते हैं तो मोटरसाइकिल के साथ एक मैनुअल बुक आती है। उस मैनुअल बुक का जो कार्य है वो मोटरसाइकिल को अच्छी तरह चलाने के लिए मार्गदर्शन देना होता है। उसका कार्य है मैनुअल बुक का। अगर हम मैनुअल बुक की उपेक्षा करेंगे तो मोटरसाइकिल बराबर नहीं चलेगा। मैनुअल बुक किसने बनाया? जिसने मोटरसाइकिल बनाया उसने बनाया। कब बनाया? जब मोटरसाइकिल बनाया तब बनाया। उसी प्रकार भगवान ने जब इस सृष्टि की रचना की तब उसके साथ मैनुअल बुक बनाई है। उस मैनुअल बुक का नाम है वैदिक साहित्य। यदि हम वैदिक साहित्य रूपी मैनुअल बुक के अनुसार जीवन जिएंगे तो हम सुखी होंगे, नहीं तो हम दुखी होंगे। दुर्भाग्य कि लोग भगवत गीता जो मनुष्य जीवन का मैनुअल बुक है, व्यक्ति के मरने के बाद पीछे से पढ़ते हैं। अब एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, क्या शास्त्रों में जो लिखा है वह सच है या फिर शास्त्र मात्र कल्पना या रूपक या फिर हमको डराने के लिए लिखा गया है? हम कैसे माने कि शास्त्र सत्य है? तो अब हम समझेंगे कि वैदिक साहित्य पर हम कैसे पूर्ण विश्वास कर सकते हैं अथवा कैसे वैदिक साहित्य पूर्ण है, परफेक्ट, उसमें किसी प्रकार का दोष नहीं है और उसमें जो लिखा है वो सत्य है। तो इस स्लाइड में वैदिक साहित्य को अच्युत कहा है। अच्युत का अर्थ है अपरिवर्तनशील, अर्थात जिसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, उसको बदलने की जरूरत नहीं है। जो भौतिक ज्ञान है उसको च्युत कहते हैं, क्योंकि उनमें हमेशा परिवर्तन आता है। उदाहरण के रूप में स्कूल के पाठ्य पुस्तक में 25 साल पहले अलग ज्ञान था, अब अलग ज्ञान है और 25 साल के बाद अलग ज्ञान होगा। भौतिक ज्ञान समय समय पर बदलता रहता है, परंतु भगवत गीता का ज्ञान ऐसा नहीं है। 5000 साल पहले जैसा था अभी भी वैसा ही है, करोड़ों साल के बाद ऐसा ही होगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा। दूसरा उदाहरण, जैसे कोई व्यक्ति पुस्तक लिखता है, थोड़े दिनों के बाद कुछ याद आता है, है? अरे ये बात तो लिखनी भूल गया, तो उस बात को उसमें जोड़ देता है, तो वो सेकंड एडिशन हो जाता है। फिर तीसरी बात को जोड़ता है तो थर्ड एडिशन हो जाता है। उसी प्रकार बुक की एडिशन बदलती रहती है, परंतु भगवत गीता ऐसी नहीं है।
वेद व्यास ने पांच हजार साल पहले लिखी वैसी की वैसी है, क्योंकि भगवत गीता का ज्ञान पूर्ण है। वेदों को अपौरुषेय कहा जाता है क्योंकि वह कोई व्यक्ति का सर्जन या लिखा हुआ नहीं है। साहित्य स्वयं भगवान का सर्जन और भगवान का लिखा हुआ है। इस स्लाइड में पांच मुद्दे हैं जो साबित करते हैं कि शास्त्र साइंटिफिक, पूर्ण और सत्य है। पहला है मां के गर्भ में बालक का विकास। श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद में तीसरे अध्याय में भगवान कपिल देव माता देवहूति को विस्तार से समझाते हैं कि गर्भाधान के समय से लेकर नौ महीने तक मां के गर्भ में बालक का विकास किस महीने में शरीर के कौन-कौन से अंग है वो विकसित होते हैं, किस महीने में शरीर पूर्ण रूप से तैयार होता है, इसका कर्म अनुसार और विस्तार से वर्णन हुआ है। वेद व्यास ने आज से पांच हजार साल पहले शास्त्र लिखा था, लेकिन वैज्ञानिकों ने इस विषय को अभी ही संशोधन किया है। दूसरा उदाहरण है पेड़ पौधों में आत्मा है, इसका वर्णन पद्म पुराण में है, दूसरे अनेक शास्त्रों में पहले से ही है। लेकिन जब तक जगदीश चंद्र बोस ने यह साबित नहीं किया तब तक वैज्ञानिक मानते थे कि पेड़ पौधे में आत्मा नहीं है, ऐसे मानते थे। जगदीश चंद्र बोस के प्रमाणित करने के बाद वैज्ञानिक लोग स्वीकार करने लगे। तीसरा उदाहरण फायर बैक्टीरिया। शास्त्र में वर्णन है कि अग्नि में कीटाणु है। पहले वैज्ञानिक इस बात को स्वीकार नहीं करते थे, अभी वैज्ञानिकों ने इस विषय पर खोज की, संशोधन किया, अंततः वे मानने लगे। चौथा है वेद कहते हैं कि गाय का गोबर पवित्र है, एक पशु का मल होते हुए भी वह पवित्र है। पहले वैज्ञानिक इस तथ्य को नहीं मानते थे, लेकिन 1940 में इनका संशोधन हुआ कि गाय का गोबर पवित्र है, तब वैज्ञानिक मानने लगे। पांचवा है पृथ्वी भूगोल है। श्रीमद् भागवत तथा दूसरे शास्त्रों में वर्णन है कि पृथ्वी भूगोल है। वैज्ञानिक पहले पृथ्वी को समतल मानते थे, लेकिन संशोधन करने के बाद स्वीकार करने लगे कि पृथ्वी भूगोल है। ऐसी कई सारी बातें हैं जिनका वैज्ञानिकों ने समय-समय पर अलग-अलग विषय पर संशोधन किया है और करेंगे। वह सब शास्त्र में पहले से ही लिखा हुआ है वेद व्यास का। इसलिए शास्त्रों का ज्ञान साइंटिफिक और पूर्ण सत्य है, उसमें किसी भी प्रकार का दोष नहीं है। छठा एक और प्रमाण है जो साबित करता है कि कैसे शास्त्रों का ज्ञान पूर्ण और सत्य है।
वह है आश्चर्यजनक भविष्यवाणियां सत्य हुई। सभी शास्त्रों को वेद व्यास ने पांच हजार साल पहले लिपिबद्ध किए थे। उसमें महान लोगों के जन्म का वर्णन है, हाँ, जैसे कि भगवान बुद्ध श्रीमद् भागवत में लिखा है, चैतन्य महाप्रभु महाभारत में लिखा है, चाणक्य पंडित श्रीमद् भागवत में लिखा है, सम्राट अशोक श्रीमद् भागवत में लिखा है उनके बारे में, जीसस क्राइस्ट भविष्य पुराण में लिखा है उनके बारे में, मोहम्मद पैगंबर भविष्य पुराण और अथर्ववेद में हाँ लिखा है उनके बारे में। इन सब का शास्त्रों में बहुत विस्तार से वर्णन है। तो भविष्यवाणी कौन कर सकता है? भगवान और उनके अवतार और शास्त्र। दूसरा कोई भी व्यक्ति भविष्यवाणी नहीं कर सकता। दूसरी ऐसी कई बातें हैं जो साबित करती है कि वैदिक साहित्य पूर्ण सत्य और साइंटिफिक है। उनको हम विस्तार से ओवरव्यू कोर्स और एडवांस कोर्स में और विस्तार से समझेंगे। सारांश स्पष्ट है कि वैदिक साहित्य ऐसे व्यक्ति से आता है जो पूर्ण और सर्वज्ञ है, जो भूत, वर्तमान और भविष्य को जानता है। अब हम, अब तक ये प्रमाणित हो चुका कि वैदिक साहित्य पूर्ण सत्य है और उसमें कोई दोष नहीं है, परंतु अभी भी एक समस्या है। वैदिक साहित्य तो इतना विशाल है, उसको हम कैसे पढ़ेंगे? इतना विशाल है कि वैदिक साहित्य में सभी श्लोक मिलाकर लगभग सौ खरब श्लोक है। सौ खरब वाला वैदिक साहित्य किसी को पढ़ने के लिए कहेंगे तो सामने वाले को हार्ट फेल हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास इतना समय और बुद्धि नहीं है। लेकिन ये बात तो भगवान को पहले से ही पता था, इसलिए उन्होंने हमारे लिए एक दूसरी व्यवस्था कर रखी है, वो है भगवत गीता, जिसमें भगवान ने समस्त वैदिक साहित्यों का सार दे दिया। सार वैदिक साहित्य में भगवत गीता का महत्व। वैदिक साहित्य में चार वेद, वेदांत सूत्र, अठारह पुराण, एक सौ आठ उपनिषद, महाभारत और रामायण का समावेश होता है। भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता पंद्रह पॉइंट बीस में कहा है, इति गुह्यतम शास्त्रम इदम मया अनघ। यह ज्ञान समस्त वैदिक साहित्यों का सार है। इसलिए भगवत गीता लोगों को समझने में कठिनाई होती है। जैसे दूध को बहुत उबालने से वो रबड़ी बन जाती है, उसी प्रकार भगवान ने वैदिक साहित्य का सार भगवत गीता में दिया है, जो रबड़ी के समान है। कोई व्यक्ति तीन ग्लास दूध पी सकता है, लेकिन कोई व्यक्ति तीन ग्लास रबड़ी नहीं पी सकता, पेट में गड़बड़ हो जाएगी।
फिर भी एक ग्रंथ पढ़ना सरल है। एक ग्रंथ पढ़ना, ये भगवत गीता है। लोगों को ये भगवत गीता भी बड़ी लगती है। लोग पूछते हैं क्या आपके पास छोटी पॉकेट गीता नहीं है? पॉकेट गीता, पॉकेट। अरे भाई साहब, सौ खरब श्लोक के स्थान पर भगवान ने मात्र सात सौ श्लोक, सात सौ श्लोक कर दिए। कितने श्लोक कम कर दिए आप सोचिए। अब लोगों को हर चीज छोटी चाहिए, छोटी, जैसे कि नैनो गाड़ी, परंतु आपको बैठने की ज्यादा जगह नहीं मिलेगी। ऐसे ही भगवत गीता ज्यादा छोटी करेंगे तो समझ में नहीं आएगी। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि समाज का एक वर्ग ऐसा समझता है कि भगवत गीता रूपक है। रूपक का अर्थ है कथा वार्ता, परंतु पीछे हम समझे थे कि वैदिक साहित्य पूर्ण सत्य है और साइंटिफिक है। फिर भी यदि आप भगवत गीता को रूपक मानते हैं तो ये वीडियो देखने का कोई अर्थ नहीं है, क्योंकि रूपक के विषय में चर्चा करने से किसी को कोई लाभ नहीं होगा, कोई लाभ नहीं होगा। अब हम भगवत गीता के महात्म्य को समझेंगे। एकम शास्त्रम भगवत गीता, एक देवो देव की पुत्र एव, एको मंत्र तस्य नमाम इस्यामि एकम तस्य देवस्य सेवा। सामान्य लोगों को एक शास्त्र में, एक भगवान में, एक मंत्र में, एक भगवान की सेवा में रुचि होती है। गीता महात्म्य के इस श्लोक में यही कहा है, जो सातवां श्लोक है, जिसकी रचना आदि शंकराचार्य ने की है। इस कलयुग में मनुष्य जीवन बहुत छोटा है, इसलिए संपूर्ण वैदिक साहित्य को समझना हर व्यक्ति के लिए लगभग असंभव है। परंतु भगवत गीता जो वैदिक साहित्य का सार है, वह मनुष्य जीवन को पूर्ण बनाने में मार्गदर्शन देती है। अब तक हम समझे कि किस प्रकार भगवत गीता वैदिक साहित्य का सार है। अब प्रश्न होता है कि भगवत गीता को कैसे समझे? क्या मैं ये भगवत गीता को इस तरह पढ़ूंगा तो सब समझ में आ जाएगा? नहीं। हम स्कूल की पाठ्य पुस्तकों को अपने आप पढ़ते हैं तो समझ में नहीं आता है, तो पर भगवत गीता कैसे समझेंगे जिसके बारे में हम एबीसीडी भी नहीं जानते। दवा डॉक्टर के मार्गदर्शन के अनुसार लेंगे तो ही स्वास्थ्य अच्छा होगा, तो ही बीमारी ठीक होगी। अपने मन के अनुसार लेंगे तो अच्छा नहीं होगा। उसी प्रकार भगवत गीता को समझने की पद्धति भगवत गीता में ही लिखी है।
उस पद्धति का पालन करने से हम भगवत गीता को समझ सकते हैं। भगवत गीता में कहा है, तत्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्न सेवया। गुरु की शरण में जाओ, उनसे प्रश्न पूछो। गुरु अर्थात टीचर। भगवत गीता को समझने के लिए एक टीचर चाहिए। कई लोग, अरे बड़े बड़े साधु लोग भी कहते हैं, गीता पढ़ लो, गुरु के पास जाने की क्या जरूरत है। हम देखते हैं कि भौतिक विषयों को सीखने के लिए हमको एक टीचर चाहिए। उदाहरण के लिए कंप्यूटर सीखने के लिए टीचर चाहिए, कुकिंग करने के लिए, कुकिंग सीखने के लिए टीचर चाहिए, गाड़ी सीखने के लिए एक टीचर चाहिए। ऐसे ही हर विभाग में टीचर की जरूरत होती है। तो क्या भगवत गीता जो आध्यात्मिक ज्ञान है, जो अचिंत्य है, दिव्य है, जो हमारे मन और बुद्धि से परे है, उसको समझने के लिए क्या टीचर की जरूरत नहीं पड़ेगी? जरूर पड़ेगी। यदि आप भी ऐसे सोचते हैं कि भगवत गीता को समझने के लिए गुरु की जरूरत नहीं है, तो मेरा आपसे तर्क है कि आप अपने बच्चों को स्कूल क्यों भेजते हैं, इतनी सारी फी क्यों भरते हैं? स्कूल की जो पुस्तकें हैं वो तो बाजार में मिलती है, तो बच्चों को दे दो और बच्चों को कहो पढ़ो घर में बैठकर, परंतु वे नहीं पढ़ पाएंगे क्योंकि एक अनुभवी टीचर की आवश्यकता रहती है जो उसको समझाए। उसी प्रकार भगवत गीता को समझाने के लिए एक अनुभवी गुरु की जरूरत पड़ती है। अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, गुरु की क्या योग्यता है? इस प्रश्न का उत्तर मैं विस्तार से ओवरव्यू कोर्स में अर्थात एडवांस कोर्स में विस्तार से समझाऊंगा। अभी यहां पर मैं संक्षिप्त में ही कहूंगा। हम देखते हैं कि स्कूल के टीचर की बहुत सारी योग्यताएं होती है, उसको योग्यताएं प्राप्त करनी पड़ती है, तब जाकर सरकार नौकरी में लेती है उसको। उसी प्रकार आध्यात्मिक ज्ञान लेने के लिए बहुत सारी योग्यताएं प्राप्त करनी पड़ती है, तब वह गुरु बन सकता है। अगर इस विषय को हम बहुत ही ध्यानपूर्वक समझेंगे तो सही ज्ञान प्राप्त करने के लिए यह विषय बहुत ही उपयोगी होगा, क्योंकि अभी ये विषय बहुत जटिल हो गया है कि असली गुरु की पहचान क्या है। ये विषय बहुत जटिल हो गया है। यहां पर मैंने असली गुरु ऐसा क्यों लिखा है? क्योंकि पहले हम घी को घी कहते थे, बाद में उसमें मिश्रण होने लगा तो घी को शुद्ध घी कहने लगे, शुद्ध घी में मिश्रण होने लगा तब सौ टका शुद्ध घी कहने लगे। उसी प्रकार ये कलयुग है, सच्चे झूठे का भेद करना पड़ता है, क्योंकि अभी गुरुओं का सुपर मार्केट चल रहा है। जिस प्रकार बिग बाजार में सभी प्रकार की आइटम मिलती है, उसी प्रकार सभी गुरु मंत्रों का बिग बाजार खोल के बैठ गए।
अलग अलग मंत्र का अलग अलग भाव है। कौन सा मंत्र चाहिए आपको? जो चाहिए वो मंत्र मिलेगा। स्वाभाविक है कि ऐसे वातावरण में लोग उलझन में पड़ जाते हैं कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है। बुद्धिशाली लोगों ने सोचा, कंपनी खोलकर करोड़पति बनने से साधु बनकर करोड़पति बनना सरल है। कई बार हम देखते हैं कि कोई विख्यात साधु की मृत्यु होती है तो उसके पास काफी मात्रा में सोना या पैसा निकलता है। ऐसा हम कई बार पेपर में पढ़ते हैं, न्यूज आता है। वो किसका पैसा है? जनता का पैसा है, क्योंकि लोग गुरु बनाने के लिए बुद्धि का उपयोग नहीं करते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि लोग सामान्य व्यवहार में होशियार होते हैं। जैसे सब्जी खरीदने जाते हैं तो चुन चुन के लाते हैं सब्जी, सोना खरीद के खरीदने के लिए जाते हैं तो दस बुजुर्गों से पूछते हैं। परंतु जब हम गुरु बनाने का समय आता है हमारे पास, तब आंख बंद करके हैं, बोलेंगे महाराज जी कंठी बांध दो, मंत्र दे दो। अरे भाई सब्जी खराब निकली तो एक सप्ताह खराब होगा, सोना खोटा निकला तो दस साल खराब होंगे, दस साल का पगार तनख्वाह जाएगी, डॉक्टर गलत निकला तो एक जीवन बर्बाद होगा। परंतु अगर गुरु ढोंगी निकला तो करोड़ों जन्म आपके बर्बाद कर देंगे। लोग अपनी सामान्य सामान्य बुद्धि का उपयोग नहीं करते, इसलिए गुरु उनका गुरु उनको धोखा देते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर आप लोहे की दुकान पर जाकर सोना मांगेंगे तो दुकानदार समझ जाएगा कि इस व्यक्ति में बुद्धि नहीं है, यह लोहे की दुकान पर आया है लेकिन मांगता है सोना, इसलिए दुकानदार लोहे पर सोने का पानी चढ़ाकर आपको दे देगा। वो कहावत है ना कि जहां लोभी लोग होते हैं वहां धुथारे भूखे नहीं मरते। सामान्य लोगों की समझ में गुरु यानी टीवी पर आने आ, उनके लेक्चर आते होने चाहिए, प्रख्यात विख्यात होना चाहिए, उसके बहुत सारे अनुयायी होने चाहिए, गाड़ी वाले होने चाहिए, अच्छे मनोरंजक होने चाहिए। परंतु ये गुरु की योग्यता नहीं है। अगर हम शास्त्र के आधार पर गुरु की जांच करेंगे तो ही सही गुरु को पहचान पाएंगे। अब हम शास्त्र के आधार पर समझेंगे कि गुरु कौन है, उनकी योग्यता क्या है। गुरु की पहली योग्यता है कि वह गुरु विष्णु या कृष्ण का भक्त होना चाहिए, अर्थात वैष्णव होना चाहिए। जो वैष्णव नहीं है वो गुरु नहीं बन सकता। ऐसा पद्म पुराण में शिव जी माता पार्वती जी को कहते हैं, अवैष्णवो गुरु न यस्याद वैष्णव सपचो गुरु। इस श्लोक में स्पष्ट कहा है कि अवैष्णव गुरु न यस्याद, अवैष्णव गुरु नहीं बन सकता।
वैष्णव सपच गुरु, वैष्णव ही गुरु बन सकता है। वैष्णव किसको कहते हैं? जो विष्णु या कृष्ण को सर्वोपरि मानकर शास्त्रों के अनुसार भक्ति करता है उसको वैष्णव कहते हैं। तो गुरु यानी विष्णु या कृष्ण का भक्त होना चाहिए, देवी देवताओं का भक्त नहीं होना चाहिए गुरु। फिर गुरु शास्त्र का पालन करता होना चाहिए, अर्थात जो वो बोलता है उसका गुरु आचरण करते होना चाहिए। हम बड़े-बड़े गुरुओं को टीवी पर देखते हैं, लेकिन हम उनका आचरण नहीं देखते हैं कि वो कितने बजे उठते हैं, क्या भजन साधन करते हैं, माला वाला करते हैं, पता नहीं क्या करते हैं, क्या भोजन करते हैं। ये सभी क्रियाएं शास्त्र के आधार पर है या नहीं है गुरु की, ये देखना बहुत महत्वपूर्ण है। गुरु के उपदेश जो है वो गुरु साधु शास्त्र के साथ तालमेल होना चाहिए, अर्थात वो जो तत्व ज्ञान कहता है उसका शास्त्र और पूर्ववर्ती आचारों के तत्व ज्ञान के साथ समानता होनी चाहिए। फिर एक गुरु का ज्ञान है प्रमाणिक संप्रदाय में से होना चाहिए। जिस प्रकार टीचर प्रमाणित कॉलेज से ज्ञान लेकर प्रमाणित टीचर बनता है, अर्थात टीचर पहले स्टूडेंट होता है, बाद में टीचर बनता है, उसी प्रकार गुरु को पहले शिष्य बनना चाहिए, बाद में गुरु बनना चाहिए। अर्थात गुरु चार संप्रदाय में से एक संप्रदाय में होना चाहिए। इसको हम विस्तार से आगे समझते हैं। ये जो भगवत गीता है इसको समझने के लिए हम प्रमाणिक कॉलेज में जाएंगे, प्रमाणिक कॉलेज से ज्ञान लेंगे या अप्रमाणिक कॉलेज में जाएंगे या अप्रमाणिक कॉलेज में से ज्ञान लेंगे? स्वाभाविक है प्रमाणिक कॉलेज में से, तभी गीता का वास्तविक अर्थ पता लगेगा। किसी के मन में प्रश्न हो सकता है कि क्या भगवत गीता को समझने के लिए भगवान ने इस जगत में कोई कॉलेज बनाई है? हाँ बनाई है ना। आप प्रश्न कर सकते हैं क्या शास्त्र प्रमाण है? हाँ प्रमाण है ना। इस श्लोक में कहते हैं संप्रदाय वीणा ये मंत्रास्ते विफला मतः अतः कलो भविष्यति सातर संप्रदायिनः श्री ब्रह्म रुद्र सनक वैष्णव इति पावनः सत्वारस्ते कलो भवि उत्कल पुरुषोत्तम है। रामानुजर श्री शिव चक्रे माध्वाचार्य चतुर्मास श्री विष्णु स्वामिनो रुद्रो निम्बा आतिथ्यम चतुक्षण। अर्थात संप्रदायविहीन मंत्र और परंपराविहीन श्रवण अध्ययन सभी निष्फल है। कलयुग के लिए चार प्रमाणिक संप्रदाय है। श्री संप्रदाय रामानुचार्य, ब्रह्म संप्रदाय मध्वाचार्य, कुमार संप्रदाय निम्बार्काचार्य और रुद्र संप्रदाय विष्णु स्वामी। यह पद्म पुराण का श्लोक है।
उसकी पहली ही लाइन में कहा है, संप्रदाय विहीन मंत्र स्ते निष्फल मतः, अर्थात संप्रदाय के बिना मंत्र और ज्ञान दोनों निष्फल है। इस श्लोक में चार संप्रदाय का वर्णन है और चार संप्रदाय के मुख्य आचार्यों का भी नाम है और कलयुग के आचार्यों का भी नाम है। अब हम इसी श्लोक को डायग्राम में समझेंगे। ये चार प्रमाणिक संप्रदाय है। पहला है जिसका प्रारंभ ब्रह्मा जी से होता है, दूसरा शिव जी से, तीसरा लक्ष्मी जी से और चौथा चतुष्कुमार से। जो गुरु इन चारों संप्रदाय में से ज्ञान लेकर अपने शिष्य को मूल रूप में ज्ञान देता है, वही सच्चा गुरु है। मूल रूप में ज्ञान का अर्थ है कोई परिवर्तन किए बिना। जैसे एक पोस्टमैन एक जगह से पोस्ट लेकर दूसरी जगह दे देता है, उसी प्रकार गुरु अपने गुरु के पास से ज्ञान लेकर अपने शिष्य को वही ज्ञान मूल रूप में देता है, वही सच्चा गुरु है। मैं आपको जो ज्ञान दे रहा हूं वह ज्ञान ब्रह्म मध्व गौड़ीय संप्रदाय के द्वारा आता है। अर्थात जो ज्ञान भगवान कृष्ण ने हम्म, सबसे पहले ब्रह्मा जी को दिया, ब्रह्मा जी ने नारद, नारद से व्यास, चैतन्य महाप्रभु, प्रभुपाद अर्थात मेरे गुरु महाराज, और उसके बाद मैं आपको ये ज्ञान दे रहा हूं। ये भगवत गीता का ज्ञान है, वो मेरा ज्ञान नहीं है, मेरा ज्ञान नहीं है, मेरे गुरु का भी ज्ञान नहीं है, उनके गुरु का भी ज्ञान नहीं है। यह ज्ञान भगवान श्री कृष्ण का है जो ब्रह्म गौड़ीय संप्रदाय के द्वारा आता है। अब प्रश्न होता है कि भगवान ने ये गुरु शिष्य परंपरा क्यों बनाई? उदाहरण के रूप में हम्म, मैं अमेरिका की कोई कंपनी है जो लैपटॉप बनाती है, यह लैपटॉप भारत में खराब हो जाएगा तो उसे ठीक करने के लिए क्या हम अमेरिका जाएंगे? स्वाभाविक है अमेरिका नहीं जाएंगे, लेकिन कंपनी उसके लिए ट्रेनिंग चैनल बनाती है, चैनल चेन बनाती है जो हम तक पहुंचती है, तब हमारा लैपटॉप ठीक हो पाता है। उसी प्रकार भगवान तो वैकुंठ में रहते हैं, हम उनसे ज्ञान लेने के लिए वैकुंठ नहीं जा सकते हैं। इसलिए भगवान ने गुरु शिष्य परंपरा की कड़ी बनाई, कड़ी जो हम तक पहुंचती है, उसका वर्णन भगवत गीता में भी है। एवं परंपरा प्राप्तम इदम राजऋष्यो विदुः। हे अर्जुन, ये ज्ञान गुरु परंपरा द्वारा आया है, इसलिए इस ज्ञान को गुरु परंपरा के द्वारा ही प्राप्त करना चाहिए। सार यह है कि जिस गुरु ने इस चार संप्रदाय में से ज्ञान प्राप्त किया है, वो ही गुरु अपने शिष्य को सच्चा ज्ञान प्रदान कर सकता है, नहीं तो घर बैठकर डॉक्टर बनने जैसा होगा, अपूर्ण ज्ञान। अब है शिष्य की योग्यता। जैसे गुरु की योग्यता होती है वैसे ही शिष्य की भी योग्यता होती है।
जैसे कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए कुछ परसेंटेज मार्क होने चाहिए, उसी प्रकार शिष्य की भी योग्यता होनी चाहिए। अब हम शिष्य की योग्यता को समझेंगे। शिष्य की पहली योग्यता है जिज्ञासा करना। जिस प्रकार पढ़ने की इच्छा हो तो टीचर पढ़ाता है, उसी प्रकार शिष्य को आध्यात्मिक ज्ञान लेने की जिज्ञासा होनी चाहिए, इच्छा होनी चाहिए। अगर कोई व्यक्ति भौतिक उद्देश्य से शिष्य बनता है तो वो सही शिष्य नहीं है। शिष्य यानी उसका आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने का एकमात्र उद्देश्य होना चाहिए। शिष्य की दूसरी योग्यता है सेवा की भावना। जैसे कि कोई कंपनी में कोई व्यक्ति नौकरी शुरू करता है तो उसकी भावना होती है कि मैं बॉस का कार्य, कंपनी का कार्य अच्छी तरह से करूंगा। कार्य करने के लिए उसमें उत्साह भी होता है। उसी प्रकार शिष्य में भी गुरु की सेवा, भगवान की सेवा करने की भावना और उत्साह होना चाहिए। शिष्य की तीसरी योग्यता है गुरु में श्रद्धा होना चाहिए। गुरु में श्रद्धा रखने से पहले सौ बार सोचना है कि गुरु प्रमाणिक है या नहीं है, उसके बाद पूर्ण श्रद्धा रखना चाहिए। शिष्य की चौथी योग्यता उदार मन से विनम्र पूछताछ, प्रणिपातेन सेवया, विनम्र होकर प्रश्न पूछना चाहिए। शिष्य की पांचवी योग्यता है विष्णु या कृष्ण का भक्त होना चाहिए, जिसके बारे में भगवान कृष्ण ने भगवत गीता में कहा है, भक्तो असि मैं सखा चेती रहस्यम हेति उत्तम। शिष्य की छठी योग्यता है गुरु की आज्ञा का पालन गंभीरता से करना। तो ये हुई शिष्य की योग्यता है। अब एक पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे भौतिक ज्ञान लेने के लिए तीन चीजें जरूरी होती है, उसी प्रकार आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति के लिए भी तीन चीजें जरूरी है। पहला है शिक्षक, जिसकी तुलना गुरु के साथ की गई है। दूसरा है टेक्स्ट बुक, जिसकी तुलना शास्त्रों के साथ की गई है। तीसरा है स्कूल की संस्था, जिसकी तुलना गुरु परंपरा के साथ की गई है। जब ये तीनों प्रमाणिक होंगे तब हम सच्चा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। अब हम दूसरे दिन से जो ज्ञान की चर्चा करेंगे वे इन तीनों पर आधारित होगी। इन तीनों पर ये तीन उसके स्तंभ रहेंगे। इसलिए आज मैंने प्रथम दिन में ज्ञान का आधार बताया, क्योंकि बिना आधार के ज्ञान की कोई कीमत नहीं। तो आज हम क्या समझे? आज हम समझे कि मनुष्य जीवन का लक्ष्य क्या है।
मनुष्य और पशु में क्या अंतर है? आहार, निद्रा, भय, मैथुन शरीर को टिकाने के लिए है। ज्ञान प्राप्त करने के तीन मार्ग हैं। उसमें से शब्द प्रमाण से पूर्ण ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है और गुरु तथा शिष्य की योग्यताएं भी समझे। अब हम दूसरे दिन में भगवत गीता का प्रथम विषय लेंगे, आत्मा का विज्ञान, साइंस ऑफ the soul.